Hello guys, welcome to all of you in this video. स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। और पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी में जो पीजी admission का जो फेज चल रहा है, इस admission के फेज में कई सारे अपडेट आज हैं जो कि जानना आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आज फर्स्ट फरवरी है और जो पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी ने जो अपना admission का जो कैलेंडर दिया उसके अकॉर्डिंग जो सारे इंपॉर्टेंट डेट है उस डेट में फर्स्ट फरवरी का भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और इस डेट का इंपॉर्टेंस आपको जानना बेहद इंपॉर्टेंट होता है। तो आज के इस वीडियो में जो सारा इंपॉर्टेंट डेट है उस इंपॉर्टेंट डेट के बारे में क्या कुछ अपडेट है वो अपडेट को समझ लीजिए। जिनका admission हो गया उनसे रिलेटेड अपडेट है, जिनका admission नहीं हुआ है उनसे रिलेटेड अपडेट है, जिनका अलॉटमेंट नया है उनसे रिलेटेड अपडेट है, कह सकते हैं सबके लिए अपडेट है। और अपडेट की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी ने जो अपना जो नोटिस सर्कुलेट किया था मैं उस नोटिस को आपके सामने प्रेजेंट किया हूँ। इसके अकॉर्डिंग बताया गया था कि जो admission का जो प्रोसेस है उसका last date thirty first जनवरी है, बट admission के इस अपडेट में थोड़ा सा यूनिवर्सिटी चेंज करती है कि admission के डेट को थोड़ा सा एक्सटेंड करती है, जो कि करती है आज तक, यानी एक फरवरी दो हज़ार बाईस तक। इसके बाद admission का जो फर्स्ट फेज है उसको फिनिश कर दिया जाता है, आज रात के बारह बजे फिनिश कर दिया जाएगा। तो जिनका भी अभी तक admission का पेमेंट वगैरह नहीं हुआ या कुछ प्रॉब्लम है तो आप उसे कंप्लीट कर दीजिए, क्योंकि आज कॉलेज रात को पूरा सीट को कैलकुलेट करके कल यूनिवर्सिटी को बताएगी कि उसके यहाँ कितना सीट अभी भी बचा हुआ है, कितना सीट पर admission हो गया है, और पोर्टल इसे अपडेट करेगा। तो बात का ध्यान रखिएगा कि अगर आपका admission में किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम है तो आप उसे ठीक करने की कोशिश जल्द से जल्द करें ताकि आपका admission कंफर्म रह सके। वहीं अगर इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बात करें तो कल होने वाला है दो फरवरी, और दो फरवरी बेहद इंपॉर्टेंट हो जाता है चूँकि इसमें दो फरवरी से रिलेटेड कई सारे अपडेट है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कल यानी आज ही मेनली यूनिवर्सिटी को अपडेट करने वाली थी कॉलेज। कॉलेज आज रिपोर्ट करती यूनिवर्सिटी को कि आपने यहाँ कितना सीट बचा हुआ है, और इसके बाद एक सीट मैट्रिक्स आता जो कि आज आता, लेकिन ऐसा आज कुछ हुआ नहीं। कारण है कि admission के डेट को ही एक दिन एक्सटेंड कर दिया गया, जो कि आज तक एक्सटेंड कर दिया गया, यानी कल दो फरवरी को यूनिवर्सिटी के पोर्टल पर एक सीट मैट्रिक्स आएगा जो कि बताएगा किस कॉलेज में कितना सीट खाली है और किस कैटेगरी में कितना सीट खाली है, और नेक्स्ट जो admission का प्रोसेस होगा इसी सीट मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग होगा। तो ये सीट मैट्रिक्स आपको बहुत ज़्यादा हाईली इफेक्ट करेगा। तो सीट मैट्रिक्स का इन्फॉर्मेशन आपके पास प्रॉपर होना चाहिए, चूंकि जिसके पास सीट मैट्रिक्स का पूरा सारा आइडिया होगा उन्हीं कैंडिडेट का अलॉटमेंट आसान तरीके से हो पाएगा। वहीं आपको बता दें कि कल से एक और मौका है, जो कैंडिडेट ने अभी तक पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे admission के पोर्टल पे अपने आप को रजिस्टर नहीं किया वो रजिस्टर कर सकते हैं, यानी फ्रेश एप्लीकेशन भी कल से सबमिट होगा। और एप्लीकेशन को सबमिट करने के लिए जो सर आपको चार्ज है फोर हंड्रेड रुपीज़ का चार्ज आपको पे करना होता है। वहीं बता दें कि जिनका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है, अलॉटमेंट नहीं आया है, किसी भी कारण की वजह से हो, चाहे वो आपका नो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल का प्रॉब्लम हो या फिर कुछ भी प्रॉब्लम हो, सबके लिए कल एक चांस है, तो इस चांस का जरूर यूज कीजिएगा। थर्ड, वैसा सिचुएशन में अगर आपका अलॉट वैसा सिचुएशन कि आपका अलॉटमेंट आया लेकिन आप मनपसंद नहीं मिला, आप नहीं लेना चाहते हैं उस कॉलेज में admission और आपने admission नहीं लिया, तो आपके लिए भी चांस है। आपको बता दें ये सारा जो आपको अपडेट करना या फ्रेश एप्लीकेशन सबमिट करना या मन चाहा कॉलेज नहीं मिलने पर आपने admission नहीं लिया, तो आपको क्या करना है, इसके लिए आपको डेट मिला है दो से लेकर के छः के बीच में आपको क्या करना है, सारे डिटेल्स को अपडेट करना है। अपडेट करने का क्या सारा प्रोसेस है वो प्रोसेस मैं आपको इस आज की इस वीडियो में आपको यहाँ पे बता भी देता हूँ। तो ये जो इंपॉर्टेंट डेट है, डेट का ध्यान रखिएगा। इसके बाद क्या होगा, आठ फरवरी को इसका मेरिट लिस्ट आएगा, जो आपने अप्लाई किया दो से छः के बीच में जो फ्रेश एप्लीकेशन सबमिट हुआ या फिर जो सारा चेंजेस किए या फिर आपका मनपसंद नहीं मिला था उसके लिए जो भी सारा आपने चेंज किया उसके अकॉर्डिंग आठ फरवरी को आपका मेरिट लिस्ट आएगा। तो मेरिट लिस्ट आने के बाद फिर आपका नेक्स्ट फेज admission का प्रोसेस कंप्लीट होगा। आपको बता दें इस admission के प्रोसेस में जो सारा आपको यूजर आईडी अभी आपको अलॉट हुआ है वो आपके लिए जो कैंडिडेट रजिस्टर होंगे, यानी जो कैंडिडेट फोर हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट कर चुके हैं उनके लिए इक्कीस या फिर इक्कीस भी वाला यूजर आईडी आपके पास रजिस्टर है, तो आपको दोबारा पेमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ती है, ध्यान रखिएगा। तो आप थोड़ा सा भी घबराहट नहीं कीजिएगा कि आपको दोबारा पेमेंट करना है, ऐसा कोई बात नहीं है।
अभी मैं आपको एडमिशन के पोर्टल पे हूँ। एक बात का ध्यान रखिएगा, जिनका भी एडमिशन हुआ है उनके लिए एक और इंपॉर्टेंट स्टेज है कि उनको चेक कर लेना है कि उनका admission कंफर्म हुआ है या फिर नहीं हुआ है, यूनिवर्सिटी को कॉलेज रिपोर्ट की है कि नहीं की है। जैसे मैं कैंडिडेट का जिस कैंडिडेट का मैंने आपको पेमेंट ये सारा प्रोसेस करके आपको दिखाया था कॉलेज ऑफ कॉमर्स का, देख सकते हैं उनका वैलिडेशन कर दिया जा चुका है उनके कॉलेज के द्वारा। तो जिनका भी admission हुआ है, यानी जो admission जो ऑनलाइन admission ली है, जो ऑनलाइन पेमेंट की है, वो अपना जरूर अपने एप्लीकेंट लॉगिन के सपोर्ट से चेक कर लेंगे कि उनका admission स्टेटस क्या है, उनका एडमिटेड दिखा रहा है या फिर नहीं दिखा रहा है। अगर नहीं दिखा रहा है तो आपको ग्रीवेंस पोर्टल पर कंप्लेन करना है और उसको ठीक करवाना है, ध्यान रखिएगा। चूँकि अभी जो admission का प्रोसेस है उसमें पहला स्टेप है admission पोर्टल पे ऑनलाइन admission लेना। इसके बाद आप अपना admission स्टेटस को बार बार चेकआउट करते रहिए कि आपका admission का स्टेटस सही है या फिर नहीं है। अगर सही नहीं है तो आप उसे ठीक करवाइए। देख सकते हैं मैं पूरा प्रोसेस को करके दिखा रहा हूँ। मैं भी एप्लीकेंट लॉगिन के सपोर्ट से मैं लॉगिन हुआ। लॉगिन होने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे स्टेटस मेरा दिखा रहा है कि admitted on first February two thousand twenty two, यानी admission आज अपडेट किया गया। जबकि मैंने इसके जो इसका जो ऑनलाइन admission का जो पोर्टल पर मैंने admission लिया वो आपको सत्ताईस जनवरी को ही मैंने admission लिया था। दूसरा इंपॉर्टेंट अपडेट है कि आपको क्या करना है, जो आपने भी मैं आपको स्टेप बताया इसी स्टेप्स को ना यानी एप्लीकेंट लॉगिन बिना किए हुए भी आप अपना स्टेटस देख सकते हैं। इस स्टेटस को देखने के लिए सीट जो भी सीट अवेलेबिलिटी के बगल में जो ऑप्शन था चेक your admission status, उस ऑप्शन का यूज करते हुए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ कि इक्कीस टी और इक्कीस बी को छोड़ करके, मतलब जो आपका यूजर आईडी है उसे इक्कीस टी या इक्कीस बी को छोड़ करके आपको फिलअप करना है खाली नंबर को, तो फिर आपका स्टेटस दिखा सकता है। जैसे मेरा यहाँ स्टेटस दिखा रहा है कि कॉलेज ऑफ कॉमर्स में एम एस सी बोटनी में इनका admission एक फरवरी को आज फाइनली admission को वैलिडेट कर दिया गया है। तो आप अपना admission का स्टेटस जरूर चेक कीजिए कि आपका admission कंफर्म हुआ है अभी तक कॉलेज में या फिर नहीं हुआ है। अगर कंफर्म नहीं हुआ है then आपको क्या करना है, फटाफट ग्रीवेंस पोर्टल पर कंप्लेन कीजिए, जिससे कि कल तक हर हालत में कल तक हर हालत में कॉलेज आपका admission को अपडेट करवा दे। अगर कल तक कॉलेज यूनिवर्सिटी को रिपोर्ट नहीं करती है आपके admission के इन्फॉर्मेशन में, तो फिर वो सीट आपका हाथ से चला जाएगा। तो ध्यान रखिएगा कि आपका स्टेटस भी एडमिटेड का दिखाना चाहिए और जिस भी कॉलेज में जिस भी पेपर में आपका admission हुआ वो स्टेटस भी यहाँ पे प्रॉपर वे में आना चाहिए। एक और जो प्रॉब्लम है स्टूडेंट्स को वो है कि इस प्रकार का एक नोटिस आया है स्टूडेंट्स के बीच में जो कि उन्हें डाइवर्ट कर रहा है, जो कि उन्हें कंफ्यूज कर रहा है। ये नोटिस एक्चुअली क्या बताता है कि जैसे ही आपका admission admission portal पर यानी कॉलेज के पोर्टल पर जैसे ही आपका ऑनलाइन admission होता है तो इसके बाद आपको यूनिवर्सिटी में रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। और आपको पीजी में अभी यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं हुआ है, यूजी में यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट था जो कि कल जो कि थर्टी फर्स्ट जनवरी को खत्म हुआ है। तो अभी आपका पीजी के सेक्शन में यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं हुआ है। उम्मीद है कि जैसे ही पूरा admission का प्रोसेस खत्म होता है तो उसके दस दिन बाद के आसपास में या दस दिन के भीतर भीतर आपको यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा। जैसे ही स्टार्ट होगा हम आपको बता देंगे। आपको बता दें कि अभी फिलहाल में जो आपके पास आईडी है इक्कीस टी या इक्कीस बी वाला, वो आपका यूनिवर्सिटी का admission आईडी है, यानी इसके जरिए से आपका admission का प्रोसेस कंप्लीट हुआ। लेकिन अब आपको फाइनली एक यूनिवर्सिटी नया रजिस्ट्रेशन आपको कराना होगा, जो कि जिस रजिस्ट्रेशन नंबर से आपका एग्जाम होगा, फॉर्म फिलअप होगा, माइग्रेशन मिलेगा, सारा डॉक्यूमेंट्स मिलेगा, या फिर कह सकते हैं सारा प्रोसेस इसी नंबर के थ्रू मिलेगा। या कह सकते हैं यूनिवर्सिटी एक आपको सीरियल नंबर देती है कि आप उसके कितने नंबर के स्टूडेंट हैं, तो आपको सीरियल नंबर देने का जो प्रोसेस है यूनिवर्सिटी का वही कहलाता है यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन। तो वो जैसे ही स्टार्ट होगा हम आपको बताएंगे, लेकिन उम्मीद रखिए कि अभी admission के प्रोसेस को खत्म होने के within ten to fifteen days के अंदर ये प्रोसेस स्टार्ट होगा यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन। तो जैसे ही स्टार्ट होगा हम आपको बताएंगे और यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस भी एप्लीकेंट लॉगिन के सपोर्ट से ही कंप्लीट होगा। तो दस दिन में स्टार्ट हो, पाँच दिन में स्टार्ट हो, जैसे ही स्टार्ट होगा हम आपको फिर फर्दर आपको अपडेट करेंगे।
और जो मैंने अभी आपको बताया कि ये जो यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन है ये भी आपको कंप्लीट होगा एप्लीकेंट लॉगिन, यानी आपके ही डैशबोर्ड पे आकर के ये कंप्लीट होगा। तो इस ऑप्शन को जब भी जान गए, यानी जो जिनका admission हो गया है उनके लिए क्या कुछ अपडेट है, अपडेट को हम समझ चुके हैं। कल के बारे में बात की जाए तो कल आपको क्या करना है, पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी पे पहुंचिएगा और यहाँ पे पहुंचने के बाद जिनका admission अभी तक नहीं हुआ यानी मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है, वो एप्लीकेंट लॉगिन के सपोर्ट से आप उस ऑप्शन का यूज करते हुए कल अपने सारे डिटेल्स को अपडेट करेंगे। और जिनका फ्रेश एप्लीकेशन सबमिट करना है वो कल यहाँ पे एक ऑप्शन आता है ट्रेडिशनल एंड वोकेशनल का, वो कल ऑप्शन का यूज करके आप फ्रेश एप्लीकेशन सबमिट करेंगे। अभी तक आप चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पर उस ऑप्शन को जोड़ा नहीं गया है। और जिनका अलॉटमेंट नहीं आया है या फिर कोई कुछ प्रॉब्लम था या फिर अलॉटमेंट आने के बावजूद आपको मनपसंद नहीं मिला है, आप admission नहीं लिए, तो एप्लीकेंट लॉगिन के सपोर्ट से लॉगिन होकर के आप अपने सारे डिटेल्स को अपडेट करेंगे। अपडेट करने के लिए बगल में इस टाइप का आपको डैशबोर्ड मिलेगा, डैशबोर्ड पर आकर के कल अपडेट कीजिएगा। जैसे ही वो प्रोसेस स्टार्ट होगा फिर मैं आपको उसका सेपरेट वीडियो ला करके आपको बता दूंगा कि किस तरीके से आपको प्रोसेस को कंप्लीट करना है। आपको बता दें आपका अलॉटमेंट इस पर हंड्रेड परसेंट हो जाए, अगर आप चाहते हैं तो आप उसको उसके आपको उसके लिए क्या करना है कि आप देखिएगा कट ऑफ क्या कुछ कट ऑफ रहा है पिछले बार, और पिछले बार के कट ऑफ से ही दो दो परसेंट का मार्जिन रखिएगा। जिस भी कॉलेज में आपको दो परसेंट के आसपास में होगा उसी कॉलेज के आप चॉइस को दीजिएगा वहाँ पर पोर्टल पर, जिससे कि आपका अलॉटमेंट हंड्रेड परसेंट उस कॉलेज के लिए हो जाए। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि सीट अवेलेबिलिटी, आपको सीट का स्टेटस पता होना चाहिए कि क्या कौन से कॉलेज में सीट खाली है, जिससे कि कल आप जब चॉइस दीजिएगा तो चॉइस में उस बात का प्रॉपर ध्यान रखिएगा। तो सीट अवेलेबिलिटी के बगल में जो ऑप्शन था आपको चेक, सीट अवेलेबिलिटी का जो ऑप्शन है मैं उसका यूज़ करके एमएससी फिजिक्स के लिए चूज कर रहा हूँ। डिग्री में मैंने एमएससी फिजिक्स, ग्रुप में मैं फिजिक्स और डिस्ट्रिक्ट में पटना रखता हूँ। इसके बाद शो बटन पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही शो बटन पर क्लिक करता हूँ कुछ इस तरीके से मैसेज ओपन होता है, जिसमें देखिए बताया जा रहा है कि पोस्ट ग्रेजुएट में टोटल तीस सीट था और तीस सीट में मात्र आठ सीट बचा है, यानी कह सकते हैं कितना सीट बचा है वो आप समझ सकते हैं। फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट के आसपास सीट अभी भी बचा हुआ है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। ए एन कॉलेज में चौंसठ में से सत्ताईस सीट, ए एन एस में तिरपन में से तेरह seat, R L college of commerce में तिरसठ में से बाईस, चौंसठ में से बाईस सीट। तो आप पता कर सकते हैं, इस अनुसार से देख सकते हैं कि किस कॉलेज में कितना सीट अभी भी वैकेंट है। यानी कह सकते हैं कि हर कॉलेज में forty to fifty percent seat vacant का रेशियो है। इससे ये कंफर्म हो जाता है कि जिनका भी admission नहीं हुआ है या जिनका अलॉटमेंट हुआ मनपसंद नहीं मिल पाया या कुछ प्रॉब्लम हो गया, आप admission नहीं लिए तो अभी भी आपका admission लेने का chances forty to fifty percent hundred percent confirm chance है। तो आप इस चांस का जरूर यूज कीजिए और कल अपने डिटेल्स को अपडेट कीजिए, या फिर फ्रेश एप्लीकेशन सबमिट करना चाहते हैं तो कल फ्रेश एप्लीकेशन सबमिट कीजिए, लेकिन आप हर हालत में admission लिए जिससे कि जी आपको भी सुकून मिल सके और हमें भी आपके इस सपोर्ट से थोड़ा सा हेल्प मिल सके। तो अगर आपका admission अभी तक नहीं हुआ है तो कल सारा प्रोसेस को कंप्लीट करके अपने admission को कंफर्म कीजिए। और अगर आपको admission को कंफर्म करने में कहीं ज़्यादा प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट्स कीजिए, आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। अगर ज़्यादा फर्दर अगर आपका क्रिटिकल प्रॉब्लम हो जाए then. और आपको बता दें कट ऑफ का आइडिया जरूर रखिएगा। कट ऑफ जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ ट्रेडिशनल का कट ऑफ, और यहाँ पे देख सकते हैं मैं एक बॉटनी का यहाँ जो यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट का कट ऑफ है बॉयज़ में वो sixty four point six three percent, यानी कह सकते हैं हम लोग कि अगर सिक्सटी थ्री परसेंट जिनका होगा या सिक्सटी टू परसेंट तक होगा उनका अलॉटमेंट हंड्रेड परसेंट कल हो जाएगा, और जिनका इससे भी ज़्यादा कम होगा उनका उस कॉलेज में अलॉटमेंट नहीं हो पाएगा। तो आप अपना चॉइसिंग जब कल कीजिएगा तो इस बात का प्रॉपर ध्यान रखिए कि कौन सारे ऑप्शंस का आपको यूज करना है, क्योंकि उसी ऑप्शंस वही ऑप्शंस आपको बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगा। तो वो कल जब स्टार्ट हो जाएगा प्रोसेस तो फिर मैं आपको सेपरेट वीडियोस बना करके दूंगा। और जो भी कैंडिडेट को अप्लाई कराना रहे मेरे से तो वो मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। whatsapp number आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, जिसके जरिए से मेरे थोड़े से सपोर्ट्स के कारण आपका हंड्रेड परसेंट अलॉटमेंट सिक्योर हो जाता है। तो ये कुछ अपडेट था जिस अपडेट के रिगार्डिंग इस वीडियो को मैंने बनाया। आशा करता हूँ सारा अपडेट आपको प्रॉपर समझ में आया होगा। आज तक का जो सारा इंपॉर्टेंट अपडेट है वो आपका सारा अपडेट आपके सारे कन्फ्यूजन को क्लियर कर चुका होगा। वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो देखने के लिए बेहद ही धन्यवाद। Thanks for watching this important video and please channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।